Hello everyone, you all are very very welcome to IITian Explains. IITian Explains में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका अपना MKA Sir, आपका अपना गुरुजी, एक ऐसे टॉपिक के साथ आया हूं जो आप देख रहे हैं resonance energy, जो इंपॉर्टेंट ही नहीं, वेरी इंपॉर्टेंट ही नहीं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली इस टॉपिक से कई डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सवाल देखने को मिले हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर को चेक कीजिएगा तो आईआईटी जेईई मेंस में, जेईई एडवांस में, KVPY, Olympiads, regional entrance examinations या स्टेट एंट्रेंस एग्जामिनेशंस में या मेडिकल में बहुत सारे क्वेश्चंस रहे हैं resonance energy से। हमको क्या पूछा जाता है, कई बार स्टेबिलिटी पूछ दी जाती है, कई बार resonance energy की कंपैरिजन पूछ दी जाती है, तो बहुत तरह के क्वेश्चंस यहाँ से बनाए जाते हैं। एक्चुअली में ये टॉपिक जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ही है, इसी बैंडविड्थ के अंदर आता है, इसी होराइजन के अंदर ये टॉपिक आता है। ठीक है, आपके पास लेक्चर्स आ रहे हैं, आप लोग शेयर जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और लाइक करके अटेंडेंस डाल दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अपने बारे में थोड़ा बता दूं, मैं आपका MKA Sir तकरीबन 10 साल से पढ़ा रहा हूँ, 3 साल से ज़्यादा हो गए प्लस पर पढ़ाते हुए, 70,000 से ज़्यादा स्टूडेंट को मेंटर कर दिया है। इस बार बड़ा ही कमाल का रिजल्ट रहा है, 568 बच्चे आईआईटी में सेलेक्ट हुए हैं और बेस्ट टीचिंग अवार्ड अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन से ढेर सारे मिले। आप मेरे बारे में जानते हो, सब कुछ आपको पता है। अब हम थोड़ी सी पहले थियरी समझ लेते हैं कि resonance energy है क्या हमारे पास। ठीक है, टू द पॉइंट बात करेंगे कि आखिर हमारे पास resonance energy की कंडीशंस क्या क्या होती है, क्या क्या है resonance energy. देखो, resonance energy ऑब्वियस सी बात है किसके साथ एसोसिएटेड होगी, उन मॉलिक्यूल्स के साथ या उन आयंस के साथ जिसमें एक्चुअल में resonance काम कर रहा है। एक्चुअली जिन मॉलिक्यूल्स के अंदर कॉन्जुगेशन होंगे, वैसे प्लेनर सिस्टम जो कॉन्जुगेशन अपने पास रखेंगे वैसे मॉलिक्यूल के अंदर ही आप resonance energy की कल्पना कर सकते हैं। वैसा मॉलिक्यूल जिसमें resonance ही नहीं है तो आप उसमें किसी भी तरह का आप resonance energy को नहीं सोच सकते, राइट। अच्छा, अगर कोई मॉलिक्यूल resonance दिखा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है उसमें दो चीजें होंगी। पहली चीज होगी resonating structure और canonical स्ट्रक्चर्स, और दूसरी चीज होगी hybrid. एग्री करते हैं ना? हर किसी resonating मॉलिक्यूल्स के कुछ ना कुछ resonating स्ट्रक्चर्स होंगे, भले एक हो, दो हो, तीन हो, दस हो, होंगे जरूर, राइट। और दूसरी तरफ उसका एक hybrid हम ड्रॉ कर रहे होंगे। तो एक्चुअली में दोनों के पोटेंशियल एनर्जी का जो डिफरेंस होता है ना, उसी को resonance energy बोलते हैं। देखिए लिखा गया है कि the potential energy difference between the most stable resonating structure, जो सबसे स्टेबल resonating स्ट्रक्चर्स होगा उसकी, एंड द resonance hybrid, और resonance hybrid के बीच का जो डिफरेंस है उसी को बोला जाता है resonance energy. मतलब हमको चेक करना है कि किसी भी सिस्टम का मोस्ट स्टेबल resonating structure कौन सा है और उसका hybrid कौन सा है। hybrid और उस मोस्ट स्टेबल के बीच का पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस ही resonance energy बोला जाएगा। ये मॉलिक्यूल के स्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है या आयन के स्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। देखो, directly proportional to the resonance energy, stability directly proportional resonance energy की होती है। अब यहां पे तुम देख रहे हो बेंजीन के यहाँ पे दो स्ट्रक्चर्स नजर आ रहे हैं, देखने में भले एक जैसे लगेंगे लेकिन ध्यान से देखिएगा, जहां डबल है अभी सिंगल है और जहां सिंगल है वहां डबल है, तो इनकी एनर्जी एक जैसी है, तो ये इसके मोस्ट स्टेबल resonating स्ट्रक्चर्स हैं। कुछ कम वाले हैं हम उनको नहीं ले रहे हैं, कम वाले का मतलब मान लो यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, इस तरह के स्ट्रक्चर्स को छोड़ दीजिए, चार्ज सेपरेटेड अनस्टेबल स्ट्रक्चर्स हैं। तो अगर हम सबसे स्टेबल वाला स्ट्रक्चर लेते हैं और ये हमारा बेंजीन का hybrid है, तो देखिए इन दोनों के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है ना, इसी को बोला जाता है व्हाट, resonance energy. और देखिए कितना है बेंजीन के केस में, 36 किलो कैलोरी, जो कि बहुत हाई है, इसीलिए बेंजीन इतना स्टेबल होता है। तो मैं फिर से बता दूं, मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी resonance energy पर डिपेंड करती है। सबसे स्टेबल canonical स्ट्रक्चर्स और resonance hybrid के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है, इसी को बोला जाता है resonance energy. ये बेंजीन के resonance energy को दिखाया गया है। अब आइए क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। बड़ा ही तगड़ा क्वेश्चन है, चेक कीजिए। Choose the set where first organic compound or ion having greater resonance energy than the second. ठीक है, पहले की resonance energy ना सेकंड से ज्यादा होनी चाहिए। देखिएगा यहां पर कुछ क्वेश्चंस है, मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक बता रहा हूं। अगर same number of pi bond हो, अगर same number of pi bonds हो, तो एक बड़ी कमाल की ट्रिक होती है, साइकिल लेना क्रॉस, साइकिल लेना क्रॉस। सबसे पहले साइक्लिक resonance को चेक कीजिएगा, है ना, बट ये एंटी एरोमेटिक नहीं होना चाहिए। इसके बाद लेना का मतलब होता है लीनियर और क्रॉस का मतलब होता है क्रॉस resonance. तो सबसे ज्यादा प्रायोरिटी साइक्लिक resonance को देते हैं, फिर लीनियर को देते हैं, फिर हम लोग क्रॉस को देते हैं। और दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज और भी है कि एरोमेटिक की आपको पता है resonance energy हाई होती है, आप ये सब चीजें जानते हैं, एक एक करके देखेंगे। पहले यहाँ आते हैं, देखिए ये ओ माइनस कंजुगेशन के थ्रू यहाँ से यहाँ जा रहा है, इसमें कितने पाई बॉन्ड का resonance है, दो पाई बॉन्ड का resonance है। यहाँ ये इधर जा रहा है, ये इसके साथ जा रहा है। अब अगर आप देखोगे ओ माइनस सिर्फ इसी पाई बॉन्ड के साथ resonance कर सकता है, इसके साथ नहीं कर सकता। ये अलग बात है कि ये दोनों पाई आपस में resonance कर सकते हैं, पर हमारा ओ माइनस जो है सिर्फ एक डबल बॉन्ड के साथ जा रहा है, तो एट अ सेम टाइम ये एक पाई के साथ जा रहा है, तो इसका जो है resonance energy ज्यादा होगा क्योंकि उसमें ज्यादा पाई बॉन्ड है, ज्यादा लंबा कंजुगेशन है, जितना नंबर एक्सटेंडेड कंजुगेशन होएगा उतना बढ़िया है। अब यहां से आइए, हमारे पास पहला मॉलिक्यूल जो है आप इसको देख रहे होंगे, ये हमारे पास है पायरॉल और ये हमारे पास है फ्यूरान। अब पायरॉल और फ्यूरान में क्या है देखिएगा, ये भी एरोमेटिक है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, ये भी एरोमेटिक है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है। फर्क दोनों में क्या है, what is the difference between these two? एक डिफरेंस है, यहाँ जो लोन पेयर है जब ये कंजुगेशन में जाएगा तो नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, और जब इसका लोन पेयर कंजुगेशन में जाएगा तो ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब हमको बताओ पॉजिटिव चार्ज किसके ऊपर ज्यादा स्टेबल है, एन के ऊपर या ओ के ऊपर? बिल्कुल करेक्ट सोच रहे हो, नाइट्रोजन के ऊपर। तो ये आसानी से डोनेट कर पाएगा और इसकी जो resonance energy होगी इस वजह से हाई हो पाएगी, इसीलिए ये हमारा करेक्ट आंसर है, है ना। पहले हमारा पायरोल फिर फ्यूरान आएगा। अब इसमें चेक कीजिए इन दोनों मॉलिक्यूल में सिंप्लीफाइड फंडा है, ये दोनों के दोनों पाई जो है, यस दो दो चार पाई इलेक्ट्रॉन है। ये कैसा स्पेसीज है, एंटी एरोमेटिक स्पेसीज है। और ये देखिएगा कैसा है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन के साथ एरोमेटिक स्पेसीज है। और आप सबको पता है कि एरोमेटिक स्टेबल मॉलिक्यूल होते हैं कि उनकी उनकी resonance energy बड़ी हाई होती है, और दूसरी तरफ एंटी एरोमेटिक स्पेसीज की resonance energy जीरो या नेग्लिजिबल होती है। इसीलिए यहाँ resonance energy हाई किसकी हो जाएगी, इस एरोमेटिक स्पेसीज की हो जाएगी। आप चेक करते रहिए किसमें फर्स्ट किसमें सेकेंड है। अब आइए यहां पे देखिएगा एक पाई दो पाई तीन पाई, ध्यान से देखिए यहां पर आपके पास थ्री पाई बॉन्ड्स है। यहां से देखिए एक पाई दो पाई तीन पाई, यहां पर भी आपके पास थ्री पाई बॉन्ड्स है, राइट। अब देखिए ओ माइनस अंदर आएगा, ये आगे जाएगा, ये आगे जाएगा, ये आगे जाएगा, यहां माइनस अंदर आएगा, ये आगे जाएगा, ये आगे जाएगा, ये आगे जाएगा। दोनों में सेम नंबर ऑफ कॉन्जुगेशन है, बट फर्क क्या है, यहां पर एक साइक्लिक resonance काम कर रहा है, है ना, यहां पर एक साइक्लिक resonance काम कर रहा है और यहां पर लीनियर resonance काम कर रहा है। आप जरा ट्रिक देखिएगा, साइकिल लेना क्रॉस, तो साइक्लिक को ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी, इसलिए फर्स्ट की ज्यादा होगी। दूसरे पे आइए, अब देखिए नंबर पांच में आपके पास एक एक्सो बॉन्ड है। मैंने क्या बोला था, एक्सो बॉन्ड को रोटेट करके देखिए। अगर मैं इसको रोटेट करता हूं बच्चा तो ये कुछ ऐसा होगा, ओ के ऊपर माइनस, यहां पॉजिटिव पाई, यहां से पाई, तो कितने हो गए हमारे पास, फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो गए। चार पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया, एंटी एरोमेटिक। तो ये जो स्पीसीज है ये एंटी एरोमेटिक हो गई। पर अगर यहां से देखोगे तो ये पाई का resonance यहां चल रहा है, ये पाई का resonance यहां चल रहा है, तो एक्चुअली ये भी इसके साथ resonance कर रहा है, ये भी इसके साथ resonance कर रहा है। कम से कम इसमें resonance तो हो रही है, नहीं हो रही, कम से कम सेकेंड वाले में resonance तो हो रही है, इस वाले में तो resonance ही रुक जाएगी, क्योंकि जैसे resonance होगा ये एंटी एरोमेटिक कैरेक्टर को अक्वायर कर लेगा। दिस इज द रीजन कि हमारा इस एंटी एरोमेटिक से ज्यादा इस स्पीसीज की resonance energy होगी। नेक्स्ट पे आइएगा, देखिएगा दोनों के दोनों पोजीशन आइसोमर्स है। अब यहां पे देखो ये जो लोन पेयर है, ये एक लोन पेयर मान लो इधर से इधर जाता है या मान लो इधर से इधर जाता है, कैसा resonance इसको बोलेंगे, cross resonance. This is nothing but cross resonance. यहां से देखो ये इधर आया, ये आगे गया, ये आगे गया, ये कैसा resonance है, एक लीनियर resonance है। अब लीनियर और क्रॉस में से किसको प्रायोरिटी देते हैं, ऑब्वियसली लीनियर resonance को प्रायोरिटी देते हैं। अगेन ये वाला हमारा विनर है। नेक्स्ट पे आओ, ये बड़ा कमाल का कॉन्सेप्ट है। देखो इसके अंदर तुम देखो एक बेंजीन रिंग है, राइट, इसके अंदर एक बेंजीन रिंग है। अगर मैं बात करूं इसकी तो इसके अंदर भी एक बेंजीन रिंग है, दोनों के पास एक एक बेंजीन रिंग है। बट फर्क क्या है, फर्क ये है कि ये methyl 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 थोड़ा थोड़ा रिपेल करेंगे, इसके वजह से ये बेंजीन जो होगा स्लाइट नॉन प्लेनर हो जाएगा। ये कैसा हो जाएगा, स्लाइट नॉन प्लेनर हो जाएगा। इससे इसकी प्लेनरिटी पे थोड़ा सा प्रभाव पड़ेगा, थोड़ा सा प्रभाव पड़ेगा, मिथाइल है रिपेल करेंगे। पर दूसरे वाले केस में ये बिल्कुल टोकरी के जैसा होने की कोशिश करेगा। यहां पे जो आप देख रहे हैं ये सिक्स मेंबर्ड, ये सिक्स मेंबर्ड, ये सिक्स मेंबर्ड, ये सिक्स, ये सिक्स और ये सिक्स, छह के छह जो सिक्स मेंबर्ड रिंग है, इसलिए इसको क्या करेंगे, हाईली हाईली नॉन प्लेनर कर देंगे। ये जो हाईली नॉन प्लेनर होने की वजह से इसकी जो resonance energy होगी वो बहुत तेजी से के साथ घट जाएगी, क्योंकि नॉन प्लेनर होने की वजह से अब ये बहुत अच्छी तरीके से रेजोनेंस नहीं कर पाएगा। तो दोनों में से resonance energy कॉम्पेरेटिवली इसकी होगी ज्यादा, क्योंकि ये स्लाइट नॉन प्लेनर है और ये हाईली नॉन प्लेनर है। Because of the highly non planarity इसकी resonance energy घट जाएगी। इतने सारे ग्रुप्स लगे हुए हैं, आपस में कचमच करके इसको नॉन प्लेनर बना देंगे। आइए इसके बाद बड़ा प्यारा सा सवाल है, इसको आपने एडवांस में भी देखा होगा। ये हमारे पास एंथ्रासीन है और ये हमारे पास फिनैंथरीन है। दोनों में से resonance energy आपको पता है किसकी ज्यादा होती है, फिनैंथरीन की। क्यों ज्यादा होती है? अगर ध्यान से ऑब्जर्व करो तो इसमें एक ही बेंजीन रिंग बन पा रहा है। यहां से आपको बेंजीन रिंग नजर नहीं आ रहा है, यहां से देखो एक बेंजीन रिंग है और दूसरा बेंजीन रिंग है, दो अलग अलग इंडिविजुअल बेंजीन रिंग है। तो जब किसी भी पॉली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में इस तरह के इंडिविजुअल बेंजीन रिंग्स आपको नजर आते हैं, आप पायरीन में भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, इनको बोलते हैं क्लैर रिंग। क्या बोलते हैं? C L A R, Clar rings. तो जितने ज्यादा क्लैर रिंग्स होंगे उतनी ज्यादा उसकी resonance energy होगी। यहाँ पे दो क्लैर रिंग्स हैं, यहाँ एक क्लैर रिंग्स है, तो इसीलिए फिनेंथ्रीन की resonance energy जो होती है वो ज्यादा होती है किससे, एंथ्रासीन के कंपैरिजन में। नेक्स्ट आइएगा, बड़ा खूबसूरत सा सवाल है, एनसीईआरटी में भी आपने देखा होगा। ये हमारा ऑर्गेनिक बेंजीन है, ये हमारा ऑर्गेनिक बेंजीन है और ये नकली बेंजीन है, इनऑर्गेनिक बेंजीन है। अब देखो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक बेंजीन में अगर हमको कंपेयर करना होगा, ऑब्वियस सी बात है ऑर्गेनिक बेंजीन में आप एरोमेटिसिटी को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो, पर इनऑर्गेनिक में क्या होता है, स्टिल ये वाले जो बॉन्ड्स है ना वो कैसे आपको नजर आते हैं। एक्चुअली यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रक्चर गोलमाल है, बी एन बी एन और यहाँ पे होगा बी और एन, है ना, अभी सही है। तो अगर यहाँ पर आप देखोगे तो इनऑर्गेनिक बेंजीन है, यहाँ पे पोलैरिटी नजर आती है बी एन के बीच में, बी एन के बीच में, तो ये एक पोलर मॉलिक्यूल है। पोलर होने की वजह से ये बहुत अच्छी तरीके से एरोमेटिसिटी को सपोर्ट नहीं कर पाता है। और वैसे भी हम सबको पता है कि बेंजीन जो है ज्यादा एरोमेटिक होता है बोराजीन के कंपैरिजन में, जो कि इनऑर्गेनिक बेंजीन होता है। तो देखिए आपका ऑर्डर निकल गया, इसमें पहला वाला है, इसमें पहला वाला है, इसमें दूसरा वाला है, इसमें पहला वाला है, इसमें दूसरा है, इसमें दूसरा है, इसमें पहला है, इसमें दूसरा है, इसमें पहला है। अब आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। I hope आपको बहुत अच्छे से resonance energy का फंडा समझ में आ गया होगा कि resonance energy क्या है, इसके कंडीशंस क्या-क्या होते हैं, ये कैसे काम करता है। एक इंपॉर्टेंट जानकारी बच्चा, एक नवंबर से, फर्स्ट नवंबर से Unacademy पे हम लोग लॉन्च करने जा रहे हैं STATE-CET एग्जामिनेशंस। मतलब अगर आप स्टेट एग्जामिनेशन देना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए डब्ल्यू बी जे ई हो गया, महाराष्ट्र सीईटी हो गया, आंध्रा सीईटी हो गया, इस तरह के कई स्टेट एग्जामिनेशंस होते हैं जिसमें बड़े अच्छे अच्छे कॉलेजेस आपको मिलते हैं, खासतौर पे जादवपुर यूनिवर्सिटी आपको मिलता है। तो ये जो कोर्सेज लॉन्च होने वाले हैं, इन लॉन्चिंग के लिए ना आप पहले से प्री बुक कर सकते हैं ओनली 49 में। आप उनचास रुपए देके प्री बुक कर सकते हैं। तो आप लोग पहले से बुक कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो आपको ना जो लॉन्चिंग प्राइस होगी उस पर 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। लेना ना लेना ये तो बाद की बात है, मेरी बात समझ रहे हो, लेना ना लेना ये तो बाद की बात है, पसंद आए ना आए, लेकिन क्या पता आपको पसंद आ जाए, इसीलिए 49 से आप प्री बुक कर लीजिएगा। कोड याद रखें जब भी आप प्री बुक करें, IITian explains है, इस पे भी आपको 4-5 रुपए का डिस्काउंट हमारी तरफ से मिल जाएगा। तो ये कोड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर लगाइएगा तो हमको पता चल जाएगा कि आपने ये कोड यूज किया है। दूसरी चीज़ है Unacademy का कम्पीट, आप में से बहुत सारे बच्चे डेली ही इसको देखते हैं और डेली ही इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये भी बहुत बढ़िया है, आप लोग कम्पीट के थ्रू भी अपनी रैंकिंग पता कर सकते हैं। पर जो मेजर इन्फॉर्मेशन है वो है STATE-CET वाली। मुलाकात आप सबसे होती है अगले लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, बाय बाय।